प्रेंस कैसे हैं आप सब आसा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे कुशन मंगल होंगे जहां विए सुखी और सुरचित होंगे तो आज ब्रस्पत्वार है और चब्बे जनौरी और वसंत्मच पंचनी का आपको बहुत देर सारे सुपकाम आए आज है वसंत्मच पंचनी औ पूरा पूजा उगरत मुझे नहीं करना था तो मैं रहां के आगई हूं आज काम उने नहीं दिखाया था क्योंकि सुबह जब उटे तो फोल में वेटरी नहीं था तो इसलिए उन्हें कुछ नहीं करा था और डारेक्रेट दो उचार्ट में लगा के और फिर सारा काम ने क सब्सक्राइब कर दिया है कि अच्छा उगरा सब हो गया है सुबह का स्टार्टिंग जो होता है काम भूटीन तो आप लोगों ने पहले ही देखा है लेकिन करूं के कल आवर दो तीन दिन से नहीं सिल पाई थी थोड़ा स्वास्त भी नहीं सई था और बेस्तता तो था खा नहीं कर पाई यहीं था इस इस एक लिजन से कोई ब्लाग मेरा नहीं बनाता और मैं जो आज नहांके में पहले यहीं कर लेती। बास चीत करती हैं इसकी बाद अबना खाना अगरा करी करों घी, खाना आज बनाएंगे ये रोग कि टीन दीन पर खाना बनाती। खाना ज़ बनाएंगे ये लेकिन पहले शुन आप गई है, काई प्रवार और बाद से बाद से बहुता होते हैं, बड़े दोहरों कुछ नहीं वस्ता है, यही था, आज का तो इस माह में बाग माह में तो यही लाश्ट था, बसंत पजमी तो सुवाच है, और इस पार जैसे माह जो है पीछे चल ला आया है, इस पार उट पर आज पर आ माघ माघ में पड़ा है, वो भी पांच दिन इसमें भी गया, मात्र दस दिन बचा है, माघ खतम होने में, तो फ्रेंज यही धाच का और मैं सिलना हुझे व्लोग जो गरा, क्योंकि जाना है मम्मी कहां, तो थोड़ी से तैयारी करनूं कि व्लोग आज बनेगा, और चलते हैं तो फ्रेंज हमारा बाद चीत तो आप लोगों से हो ही गया है, तो अब मैं थोड़ा सा बालो गेरा कंगे करके, क्ले बाल में किचन में तो नहीं चाहूंगी, और जो छोटे मुटे अपने काम है, तो वो कर लूँगी, और इधर चद्दर और यह सोभा कवर मैं धूल दे ह तो अब तो भाई डाल दिये थे मशीन में कपड़े, तो क्या करूं और मचर दानी भी बारी गंदी हो गई है, और यहां पर बहुत मचर लगते हैं, तो मचर दानी तो रोज ही लगाना पड़ता है, तो यह भी एक बड़ा काम रहता है, मतलब मचर दानी लगा और यह कुझा नहीं करना होता है तो एसे लगते हैंा सुभा कितना लंबा हो काम हो जाते हैं जाता हुआ जब काम करना तक लगता है और मने बजिता हु थीक कर लूघ हıllा है हैं क्योंकि में व्लग इसले में कने ना चैक सब्सक्राइब तो मेरे बिखरी कपड़े सुखा के फिर में करून की सिलाई तो आज कई दिन हो गया था ना कोई व्लॉग नहीं बन पाया था तो मैंने सुचा चलो आज बनाती हूं और कप तक नहों करूं क्योंकि कपड़े सिनला है जाना था माई के जाने की धुन सवार है तो उसकी तैयारियां कर रही हू तो अहां पर लंबा जाता है तो लंबा व्योस्था भी करना पड़ता है कपड़ों का चल नहाफ्रंस झचप्ड़े कपड़े सुखाने के लिए और पूरा बाल्टी कपड़े से बंदेती होगों के दिकगत थोड़ा हो जा रहा है लिगि चलते हैं छुखा के आते हैं इस तो आ गए हैं चट पर लॉक खोड़े हैं तो फ्रेंस यहां पर मैं सुखा रही हूं कपड़े और कई तुनों के कपड़े मेरे रस्य पर लटके हुए हैं कि मैं बतारी हुए ना सिलाई के चकर में कोई भी काम नहीं कर रहे हूं फालतू तो यह हमारे कपड़े देखे सूख कई दिनों बाद में सुखा रही हूं कपड़े और जो कपड़े मेरे सूख गयन आज मैं यहां अंदर रस्य पर रटका देती हूं और कौन धुले बार-बार और इधर अम्मा सबची बना दी हैं और अपना खाना अम्मा खा ली हैं अब मैं बनाऊंगी सब के लिए रोटी पर यह जो साफ सफाई की है जाड़ो पोचा बरतन अगरा यह तो मतलब करना ही रहता इसको कोई इंग्नोर नहीं कर सकता हुए कोई तरदेर भी निकल तो हमारा खाना अगरा हो गया सबने खा लिया किचन भी क्लीन हो गई है बस थोड़ा सा मैं जाड़ो कर दूंगी क्यों सब्सक्राइब न लगाएगा जाड़ो और हमारा सारा सुबह का काम अगरा है मिलते हैं साम को तो फ्रविफ रहे हैं कफ DM और यहीं सब 관련 सब्सक्राइब को с físने साब members hi यहीं वर तो यह देख रहे हूं कि कौन सब्जी मैं सुभाइ बनाऊंगी इनका सुभाइसी डूटी रहेगा तो यह चाट पिन करके और सारी सब्जियां साफ करके पोलतीन में बांध मांध के मैं रखूंगी ऐसे नहीं रखूंगी और यह सलाद वाले चीज़े अलग रखूंगी और काट के देख है उसके बाद में थोड़ा साग है तो साग में पालक बनाऊंगी आज तो पालक के साग साफ करके फ्रेंस बस वहीं तक हमारा आज का ब्लॉग रहेगा क्योंकि पूरे दिन का थोड़ा थोड़ा दिखाया बहुत लंबा हो गया तो फ्रेंस यही सब तयारी इ और इसमें मैं डालने हूं चाट मसाला, चाट मसाला से प किता बहुत अच्छा लगता लगता है है तो इस बुद्ध को में जालना वहीं थो ताली हाज में दे रही है मैं काट रही हूं और देखें साइड में विश्तर पर सिलाई की सामागरी सारी पड़ी हुई है तो ऐसे ही मितलब घर कुछ खास नहीं समेट रही हूं क्योंकि सिलाई चलना है तो आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा फ्रेंस लाई सेस्क्राइब कर दीजेगा और कमेंट और लाइक कर आपका